अब तक ज़िते की चाल बास की नजर और बाजे राव की तलवार पर संदेख नहीं करती हैं कभी भी मात नो सकती हैं बाजे राव बस्तारी मूटा एक बहुत ही फेमस डायलोग आप लोगों ने भी इस डायलोग को ज़रूर सुना होता मगर यहां पे इस जरुप की क्या जरूरत परें जिए इस जरुपं में की काई सिस्टस की चाल की बात हो रही बात हो रही हैं कि माधी जी ने हमपहलत के लिए यह नहारें हो कि भार्जे ख़ crystallike और वह बात हुद्व मुम्किन है जी हां मोधी जी ने हम भार्षयों के लिए मुंकिन कर दिया है अब हम चीटो की пал्रव को सुन भी सकते हैं और चिल्षे करने वाला हूं कि किस तरीके सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब को बटन ज़रूर दबादी ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम को टाइम मिलती रहें तो यह करते हैं आज की वीडियो स्टाइब नमस्कार मैं हूँ इमाच काइस कलका दी यानि कि 17 सितंबर 2022 हमारे देश के लिए गहुती आतियासिक दिन का कल हमारे परदान मंद्र स्री नहीं द्रमोदी थी का भात्तरवा जन्दिका अपने जन्दियोस पर उन्होंने हम भार हम देशवास में को एक बहुत नायात ओफा द जिसका नाम बॉइंग 747 और 400 चलिए और वो 8427 किलोमेटर की यात्रागर की वह हमारे देश के मध्या परदेश के सहर क्वालियार पर लेंड करना उस फ्लाइट के अगर मैं बात करी तो वह एक बहुती कस्टमाइज फ्लाइट था उस फ्लाइट में हमारे देश के लिए ए अफ्रिकन कंट्री नामिपिया से हमारे देश में 8 चीतों को लाया गया है, कल सुबह 8 बजे कि वालिया एरपोर पर जिस 0747 और 400 चलिए दो फ्लाइट को लैंड कराया गया, जिसमें 8 चीतों को लाया गया था, वहां से उन 8 चीतों को उन फ्लाइट से निकाल के पाई हेलि अब जो आठ जीते नाविबिया कंट्री से लाए गए उन आठ जीतों में तीन मेल जीते हैं और पांच फी मेल जीते हैं अगर मैं तीन मेल जीतों की बात दो उनमें से जो दो मेल जीते हैं वो भाई है और एक मेल जीता अलगी अगर मैं उन दो मेल चीतों की बात को जो की भाई है उनकी उमर साड़े 5 साल है जो की नामीबिया में ही और इज वारोंगों में पाए गए थे और वहां पे वो जुलाई 2020 से रह रहे थे जबकि एक तीसरे चीते तीसरे मेल चीते के अगर मैं बात करूँ तो उसकी उमर साड़े चार साल की बताई जा रही है जो की नामीबिया में ही एडिंटी प्राइट कॉल गेम रिजर्व में पैदा हुआ था और वहां पे मार्स 2018 से रहरा था अगर मैं फिमेल चीतों की बात क हां जा रही है जो की नामीबिया की एडिंडी डिजर्व में पैदा हो ऐगर इसरे थी बात को तो उसकी। पांच साल बताई जा रही हैं तो नाम्यबिया की गोवा प्राइब हां तो वहाँ उसकी उम्र का इस पास साल बता ही जा रही है जो कि नामिप्या के इन कामन बुजाब जगह पे पाही गए तो खल परदान मंत्री स्रीदरोर्ट जी ने अपने वहतरवे जन दिवस पर मत्या परदेश के कुनो नेशनल पार्ट में तीन चीतों को उनके बाड़े से की रिलीज किया और उनकी चीतों को कुछ टाइम के लिए कॉरिंटेंट पेड में रखा जाएगा और उसके बाद कॉरिंटेंट पेड पुड़ा होने के बाद से बाद उसको नेशनल पार्ट में विच्रण करने के लिए शोड़ दिया जाएगा और अक्टूबर से हम भी उन चीतों को वहाँ पे जाके देख सकते हैं, हाला कि उस टाइंग तक उन चीतों का क्वरिंटिन पेर पुड़ा नहीं होगा, लेकिन दिसंबर 2022 तक उन चीतों का क्वरिंटिन पेर पुड़ा हो जाएगा, उसके बाद हम उन चीतों को आराम से जाके देख सकते हैं, तो क बात कुरूं, पुराने इस चीतों का घर माना जाता था। इंडिया के हर जगापे चीते देखे जा सकते थे, लिख चीतों का श्राव करने विज़ से, और चीतों का दूष उप्योग के विज़ से, हमारे डेस में छीते दीरे-दीरे कम होते चले गए अगर मैं बात करूँ तो 1947 में आकरी बार चीतों को देखा गया था और आकरी तीन चीते जो 1947 में देखे गए थे वो महराजा रामानुस परताप सिंग जोद्वारा सिकार किये गए थे जो कि उस तब है कोरिया के राजा थे और कोरिया आज के ट स्टार्टिंग में मुगर्व एंपरेडर साशक अकबर के बास हजार से जादा चीते जो उन्होंने अपने शिकार के रहे वे थे वहीं अगर मैं बात करूँ अकबर के बेटे जहांगिन के पास 400 से जादा चीते जिसका वो शिकार करते थे तो इस तरीके से धीरे-धिरे सिकार करने की वज़से हमारे देश में चीतों की संग्याद दियरे कम होती चली गए अगर मैं आइफस परविन कास्वान के अनुशार बात करूँ तो जिन तीन चीतों को माराजा रामानुज परताफ सिंग द्वारा सिंग द्वारा दिन का सिकार गया दया उनकी जो अगर मैं बात करूँ तो उनकी हाइप छे फीट चार से पांस इंस बताई जाती है और इन सभी का सिकार रात में किया गया था और उनका सिकार ग्रामिनों के द्वारा सिकायत पर किया गया था 1947 के बाद हमारे देश में चीते कभी नहीं देखे गए थे जिसकी वज़ा से 1952 में जवाला नहरू जी की गौवर्मेंट यानिकी जवाला नहरू जी की सरकार ने हमारे देश से चीतों को विल्म कोशिद कर दिया था अगर मैं बाद करूँ गई तो गई इस तरीके से हमारे देश में चीतों को लाया गया है लेकिन अब इस चीतों को जो लाने की जो प्रिकिरिया है वो 1979 से ही स्टार्ट हो गई थी मगर 2009 में इसके ओपर बहुत जादा काम किया गया मगर 2020 में कोर्टेस के ओपर स्टे लगा दिया गया था तो कि जब हम किसी चीतों को एक कंट्री से या किसी भी वन्या जीवों को एक कंट्री से दूसरी कंट्री लाते हैं तो काफी सारी फॉल्मेलिटीज को पूरा करना पड़ता है और इस फॉल्मेलिटीज में काफी सारा टाइम लग रहा था और पहले इरानी च और पर 25th मोजिब को हम ला रहे हैं और लुकम हूं और क्या उनका जो दोथा वार्ण वहां पर दाजा रहा है वहां पर इने है를 जितो वाल्बर्ण clicking यहां पर पिछले पात सालों में 50 चीतों को और यहां पर लाने की बात की जा रहेंगे और ये चितों जो लाए जा रहे हैं ये गाइस री इंटो री इस अगर मैं लागत की बात करूँ तो इस पूरए प्रोजेक का भारतिये सरकार ने बजर्ट बनाया है वह रुपीज में अगर मैं बात करूँ तो 9010 मिलियन रुपीज का उन्होंने बजर्ट तयार किया हुआ ह इसके अलावा गई यह जो आठ चिता यहां पर लाए गए और इको रखा जाएगा इन आठ चितों को रख रखाओं में जो खर्चा आएगा और वहां से लाने का जो खर्चा उसको अगर में मिडा दू तो पिछितर करोण तक का यह खर्चा बताया जा रहा है अब बात आएगे इसकी जो आठ सीता यहां पर लाए गए तो सिफ इसको नेशनल पार्क में ही तू रुखा गया नहीं और रख लेते हैं तो अगर मैं बात करो गई तो कुना नेशनल पार्क यह सबसे ज़्यादा सुटेबल माला गया है चितों के रहने के लिए और इसके ब अगर मैं बात करों तो ऐसे ही किन कुना नेशनल पार्क को नहीं चुना गया है कि 2010-2012 के भूज में 10 साइट्स यानि कि 10 साइट्स का सर्वेक्शन किया गया और इसमें यह नहीं पाया गया कि कुना नेशनल पार्क सबसे उन 10 साइट्स में से सबसे उत्तब चीतों के लिए रहा अगर मैं उन 10 साइट्स की बात करो तो 36 गर राजस्तान गुजरात और यूज है जरूधन है ट करें इसके अलावास उनको पाने की कमी ना हो नदी बैर इससे वहा पे रहने वाले ring टूरों को पाने की कभी कमी नहीं होगी इसलिए खुना फूरोन नैशर पार्कका को चुना गया हैрий इसके अलाबास चीत मेरे काफी सारे चितल के वहां पर काफी साथ चंग्या किन काफी SHIFT करते हैं तो इस सब चुछ को देखते वे उन्हों नेशनल पार्ट को चीतों के लिए चुना गया है इसके अरब में बात करते हुगा इस कुनों नेशनल पार्ट के पास जो भी 24 गाओं थे वहां से लोगों को हटानी किसी दूशी जिगा पर शिफ्ट किया गया और उन 24 से ये सारी चीजें चीटों को लाने की पूरीए फ्रिक्रिय ऋиля होर फाटी पातके 5 सारों में भार्ते कोर्मेंट का 40-50 चीटो और लाने की प्रिक्रिया थिए तो इसके पर जो भी अपड़िट आ है कि मैं अपने वीडियो के द्वार आपके साथ शैर करता रहागा allora 이제 आप